मैं डॉक्टर शिखा अग्रवाल, associate professor, government college Sujangarh. BA part second की क्लास में आज हम पढ़ेंगे राज्यपाल की स्थिति, भाग दो। हमने अपनी पिछली क्लास में राज्यपाल के बारे में पढ़ा था। भारत में क्योंकि संसदीय व्यवस्था को अपनाया गया है, इसलिए दोहरी हम लोग कार्यपालिका देखते हैं। इसके साथ साथ हमारे यहाँ संघात्मक व्यवस्था को अपनाया गया है, इसलिए इस संघात्मक व्यवस्था में केंद्र और राज्यों में शासन शक्ति का बंटवारा किया गया है। ऐसी स्थिति में राज्यों में संसदीय व्यवस्था के आधार पर हम देखते हैं दोहरी कार्यपालिका में राज्यपाल का पद, जिसमें हमने देखा था कि वो एक संवैधानिक प्रधान है, लेकिन उसके बावजूद भी उसके पास बहुत सी शक्तियाँ हैं। उसे राज्यपाल राज्यपाल को राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है और राज्यपाल अपने राज्य में यह देखते हैं कि शासन संवैधानिक तरीके से चलाया जा रहा है या नहीं, मुख्यमंत्री की नियुक्ति करना है, अन्य प्रमुख नियुक्तियाँ करना है। इसके साथ साथ बजट या वित्त पर उनका नियंत्रण होता है। जो विधानमंडल हैं उनकी बैठकों को बुलाना, संबोधित करना, ये समस्त कार्य राज्यपाल के द्वारा किए जाते हैं, जो हमने पिछली क्लास में पढ़ा था। आज हम देखेंगे राज्यपाल की स्थिति या भूमिका वास्तव में क्या है। इसके बारे में दो तरह के दृष्टिकोण प्रचलित हैं। पहले दृष्टिकोण के अनुसार राज्य को, राज्यपाल को केवल एक संवैधानिक प्रधान के तौर पर माना जाता है, लेकिन जो दूसरा दृष्टिकोण है वो मानता है कि उसकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है, उसके पास कहीं ज़्यादा शक्तियाँ हैं। सबसे पहले हम देखेंगे राज्यपाल एक संवैधानिक प्रधान के रूप में कैसे काम करता है। जैसा अभी हमने बात की कि संसदीय शासन व्यवस्था है संघीय व्यवस्था के साथ साथ, इसलिए संघीय व्यवस्था में शासन की शक्तियाँ मंत्रिपरिषद में निहित होती हैं। मंत्रिपरिषद निम्न सदन यानी विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, इसलिए मंत्रिपरिषद राज्य की वास्तविक प्रधान है और राज्यपाल केवल एक संवैधानिक प्रधान। संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरसठ एक के अनुसार अगर हम देखें तो जिन बातों के संबंध में संविधान द्वारा या संविधान के अधीन राज्यपाल से ये अपेक्षा की जाती है कि वह अपने कार्यों को स्वविवेक से करे, उन बातों को छोड़कर राज्यपाल को अपने कार्यों के निर्वहन में सहायता और मंत्रणा देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी। तो इस तरह से राज्यपाल की स्वविवेक की जो शक्तियां हैं उनका बहुत ज़्यादा उल्लेख नहीं किया गया है। केवल असम और नागालैंड के राज्यपाल को कुछ विशेष शक्तियां प्राप्त हैं।
अगर हम ये देखें कि वास्तव में आ, क्या चाहते थे हमारे संविधान निर्माता तो डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान सभा में कहा था कि उन सिद्धांतों के आधार पर जिन पर राज्यों का शासन आधारित है, राज्यपाल को प्रत्येक कार्य में मंत्रिपरिषद की सलाह आवश्यक रूप से माननी होगी। और ऐसा कोई भी कार्य नहीं करना होगा जिसके करने में उसे स्वविवेक या व्यक्तिगत निर्णय का प्रयोग करना पड़े। तो इस तरह से संविधान निर्माता भी एक तरह से यही मानते थे कि संवैधानिक अध्यक्ष है और मनोनयन का जो तरीका है वो भी इसीलिए है कि वो उसे संवैधानिक प्रधान बनाना चाहते थे, वास्तविक प्रधान नहीं बनाना चाहते थे। और कोई भी ऐसा काम राज्यपाल नहीं कर सकते जो बिना मंत्रिपरिषद की सलाह के किया जा सके। लेकिन कुछ हम उदाहरण देखें तो जो राज्यपाल हैं, पूर्व राज्यपाल, उनका भी यही कहना था। जैसे सरोजनी नायडू ने कहा कि सोने के पिंजरे में बंद चिड़िया की तरह से वो हैं। श्री प्रकाश एक राज्यपाल जब बने तो उन्होंने कहा, मुझे पूरा विश्वास है कि मैं केवल संवैधानिक अध्यक्ष हूँ, जिसे छूटी हुई जगहों पर हस्ताक्षर करने के अलावा और कुछ नहीं करना है। इसी तरह से श्रीमती विजयलक्ष्मी पंडित ने कहा था कि यदि कोई व्यक्ति इस पद को स्वीकार करता है तो उसको पद नहीं वरन वेतन का आकर्षण है। दूसरी स्थिति जो है वो है राज्यपाल संवैधानिक अध्यक्ष से कुछ अधिक है। उसके पास में आ, हम अगर देखें तो कुछ शक्तियाँ ऐसी हैं जो उसे वास्तविक प्रधान बना सकती हैं। इस रूप में राज्यपाल के पद का अध्ययन दो रूपों में किया जा सकता है। पहला है संविधान निर्माता राज्यपाल को क्या भूमिका देना चाहते थे, और दूसरा है राज्यपाल पदधारी व्यक्ति के विविध परिस्थितियों में उन्होंने क्या भूमिका निभाई है। अगर हम देखें तो शासन में, राज्य के शासन में वास्तविक शक्तियाँ नहीं होते हुए भी शासन में उसका स्थान बहुत सम्मानित और प्रतिष्ठित है। और अगर राज्यपाल प्रभावशाली व्यक्तित्व के व्यक्ति हैं तो ऐसी स्थिति में वो मतभेद दूर करने में भी सहायक होते हैं, विरोधी पक्ष के साथ भी सुचारू रूप से कार्य कर लेते हैं। जैसा कि एम वी पायली ने माना कि राज्यपाल मंत्रिमंडल का सूझबूझ वाला परामर्शदाता है, जो राज्य की अशांत राजनीति में शांत वातावरण पैदा करता है। अगर हम देखें कि क्या उनके पास में वास्तविक शक्तियाँ हैं, तो जैसा कि राज्यपाल की स्वविवेक की शक्तियाँ हैं उनको हम देख सकते हैं। दुर्गादास बसु और एमसी तलवार ने अपनी जो पुस्तकें हैं उनमें राज्यपाल की कुछ स्वविवेकी शक्तियाँ दी हैं। सबसे पहली शक्ति है मुख्यमंत्री की नियुक्ति।
यदि स्पष्ट बहुमत है तब तो सीधे सीधे नेता चुन लिया जाता है, लेकिन अगर स्पष्ट बहुमत नहीं है किसी भी दल के नेता को या दल को, तो ऐसी स्थिति में राष्ट्र सॉरी राज्यपाल अपने स्वविवेक की शक्ति का प्रयोग करते हैं और उस स्थिति में वो निर्णय करते हैं कि किस व्यक्ति को नेतृत्व दिया जाए कि स्थायी सरकार का गठन हो सके। इसमें बहुत बार इस तरह की समस्याएँ आई हैं। उन्नीस सौ बावन में सी राजगोपालाचारी के सामने आई। उड़ीसा में हरे कृष्ण मेहताब ने जिस तरह से नियुक्तियाँ की, उन्नीस में उड़ीसा और केरल के मुख्यमंत्रियों के समय नियुक्तियाँ की गई। हाल ही में अभी कर्नाटक में इस तरह से हुआ था। तो काफ़ी हद तक हम इसको देखते हैं कि राज्यपाल की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है और जिसके माध्यम से संवैधानिक हस्तक्षेप भी होता है। दूसरा आता है मंत्रिमंडल को भंग करना। ये भी राज्यपाल की स्वाविवेक की शक्ति है कि वो मंत्रिमंडल को हटाकर, हटाने के लिए राष्ट्रपति से सिफारिश करे कि संबंधित राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाए। कुछ विशेष परिस्थितियों में राज्यपाल ऐसा कर सकते हैं। यदि राज्यपाल को ये विश्वास हो जाए कि मंत्रिमंडल का विधानसभा में बहुमत खत्म हो गया है तो वो मुख्यमंत्री को इस्तीफा देने के लिए या विधानसभा का अधिवेशन बुलाकर अपना बहुमत प्रमाणित करने के लिए कह सकते हैं। और अगर मुख्यमंत्री अधिवेशन बुलाने के लिए तैयार नहीं हो तो ऐसी स्थिति में राज्यपाल मंत्रिमंडल को हटा सकते हैं। दूसरा जो एक हम कहें कि स्थिति हो सकती है वो है मंत्रिमंडल के प्रति यदि विधानसभा में अविश्वास का प्रस्ताव पारित हो जाए तो और उसके बावजूद भी मंत्रिमंडल अगर इस्तीफा नहीं दे तो राज्यपाल उसको हटा सकते हैं। तीसरी स्थिति आती है जब मंत्रिमंडल संविधान के अनुसार कार्य नहीं कर रहा हो, ऐसा राज्यपाल को लगे और उसकी नीतियों से देश या राज्य के लिए खतरा हो, या फिर केंद्र और राज्य के बीच संघर्ष बहुत ज़्यादा उत्पन्न हो रहा हो, तो भी मंत्रिमंडल को राज्यपाल हटा सकते हैं। अगली परिस्थिति आती है कि स्वतंत्र ट्रिब्यूनल द्वारा मुख्यमंत्री को अगर भ्रष्टाचार के आरोप में दोषित घोषित कर दिया जाता है तो भी राज्यपाल उन्हें हटा सकते हैं। इसके अलावा ऐसी स्थिति में भी हटाया जा सकता है जब जैसे ऐसी कई बार राजनीतिक स्तर पर परिस्थितियाँ आ जाती हैं, जैसे शासन में जो भागीदार दल है उसे जो समर्थन देने वाला दल है अगर वो अपना समर्थन वापस ले लेता है तो ऐसी स्थिति में सरकार के सामने संकट उत्पन्न हो जाता है और राज्यपाल सरकार या मुख्यमंत्री को और मंत्रिमंडल को हटा सकते हैं, बर्खास्त कर सकते हैं।
तीसरा आता है विधानसभा का अधिवेशन बुलाना। सामान्य रूप से मुख्यमंत्री के मुख्यमंत्री के परामर्श पर राज्यपाल अधिवेशन बुलाते हैं, लेकिन अगर राज्यपाल को ऐसा लगे कि परिस्थिति असाधारण है तो वो स्वविवेक से भी विधानसभा का अधिवेशन बुला सकते हैं, जिस पर तुरंत विचार किया जाना आवश्यक हो। ऐसे भी कुछ महत्वपूर्ण मामले हो सकते हैं। तो अनुच्छेद 174 के तहत विधानसभा के अधिवेशन की कोई तिथि निश्चित कर सकते हैं। इसके लिए वो मुख्यमंत्री से परामर्श करने के लिए भी बाध्य नहीं है, चाहे मुख्यमंत्री को विधानसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त हो। इसके अलावा भी परिस्थिति हो सकती है, जैसे राज्यपाल को मुख्यमंत्री के बहुमत के संदर्भ में अगर कोई संदेह हो जाए तो मुख्यमंत्री से तुरंत या जल्दी ही अधिवेशन बुलाने के लिए कह सकते हैं, या फिर मुख्यमंत्री द्वारा परामर्श स्वीकार अगर नहीं किया जा रहा तो स्वयं भी अधिवेशन बुला सकते हैं। जैसा कि संविधानविद डॉक्टर एम एल सिंघवी ने कहा कि मंत्रिमंडल के बहुमत की जांच करना राज्यपाल का ऐसा स्वाभाविक अधिकार है जिसके लिए वह मंत्रिमंडल के परामर्श के विरुद्ध भी अपनी इच्छानुसार विधानसभा का अधिवेशन बुला सकते हैं। इसके अलावा विधानसभा को भंग करना अगला जो उनकी शक्ति है स्वविवेक की, वो मुख्यमंत्री को ऐसा परामर्श दे सकते हैं। परामर्श मुख्यमंत्री का मानने से इनकार भी कर सकते हैं और मुख्यमंत्री के परामर्श के बिना भी विधानसभा को भंग कर सकते हैं। ये हो चुका है भारत में, उन्नीस सौ तिरपन में त्रावणकोर में हुआ था ऐसा। उन्नीस सौ चौरासी में जम्मू कश्मीर के राज्यपाल जगमोहन ने फारूक अब्दुल्ला के मंत्रिमंडल को भंग करने की सिफारिश को स्वीकार नहीं किया था। इसके साथ साथ मुख्यमंत्री के विरुद्ध मुकदमा दायर करने की अनुमति देने जैसा कार्य भी राज्यपाल का है। उन्नीस सौ पिचासी में जयललिता और तमिलनाडु की जो मुख्यमंत्री थी उनके प्रकरण में इस तरह का कार्य हुआ था और राज्यपाल से अनुमति मांगी गई थी, तब इस संबंध में अपने विवेक के आधार पर उन्होंने निर्णय किया था। 2004 नवंबर में सर्वोच्च न्यायालय की पाँच सदस्यीय पीठ ने एक निर्णय में कहा कि राज्य का राज्यपाल अपने ही विवेक के आधार पर <clears throat> किसी मंत्री के विरुद्ध मुकदमा चलाने की अनुमति दे सकता है। इसमें वो राज्य मंत्रिपरिषद की सहायता और परामर्श के लिए बाध्य नहीं है। तो इस तरह से स्वविवेक के बहुत सारे कार्य वो कर, करते हैं। वो मुख्यमंत्री से सूचना मांग सकते हैं किसी भी मामले में।
मुख्यमंत्री से ऐसे किसी मामले के संबंध में जिस पर किसी मंत्री ने अकेले निर्णय लिया हो, उसे समस्त मंत्रिमंडल के सामने रखने के लिए कह सकते हैं। मंत्रिमंडल ने कोई विधेयक पारित किया है और उनके पास अगर भेजा है पास होने के लिए, हस्ताक्षर के लिए, तो वो उसे पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकते हैं या उसे राष्ट्रपति के पास भेज सकते हैं अथवा अपने पास उसको सुरक्षित रख सकते हैं। तो इस तरह से ये महत्वपूर्ण शक्ति उसके पास है। अगला आता है कि राज्यपाल केंद्रीय सरकार के एक प्रतिनिधि के रूप में होता है। राज्यपाल की संविधान ने दोहरी भूमिका एक तरह से दी है। पहली है कि वो राज्य का प्रधान है, संवैधानिक प्रधान। दूसरा है वो भारत में संघीय सरकार का अभिकर्ता है। भारत में जो हमारे यहाँ संघवाद है वो सहयोगी संघवाद है, जिसमें केंद्र और इकाई यानी राज्य के मध्य सद्भावनापूर्ण संबंध स्थापित हो सके और प्रशासनिक एकरूपता और राष्ट्रीय एकरूपता प्राप्त हो सके, इसके लिए राज्यपाल का पद है। जैसा कि विधानसभा में के एम मुंशी ने कहा, राज्यपाल संवैधानिक औचित्य का प्रहरी और वह कड़ी है जो राज्य को केंद्र के साथ जोड़ते हुए भारत की एकता के लक्ष्य को प्राप्त करता है। और इसीलिए जैसा हमने देखा था अपने पिछले लेक्चर में कि राज्यपाल की जो नियुक्ति है उसको इस तरह से अपनाया गया है कि वो राज्य में केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करे। इसमें केंद्र को जो उसके कार्य हैं उसमें आते हैं अनुच्छेद तीन सौ सॉरी दो सौ छप्पन और दो सौ सत्तावन में केंद्रीय सरकार राज्यों की कार्यपालिकाओं को आवश्यक निर्देश दे सकती है और राज्य सरकारों को राष्ट्रीय महत्व की सड़क और संचार साधनों की रक्षा का भार सौंप सकती है। अनुच्छेद दो सौ अट्ठावन के अनुसार कुछ प्रशासनिक कार्य राज्य सरकार को हस्तांतरित कर सकती है। ये सारे जो दिशा निर्देश हैं राज्यपाल के माध्यम से दिए जाते हैं और ये राज्यपाल का कर्तव्य है कि वो देखे कि राज्य की सरकार उन निर्देशों का पालन कर रही है अथवा नहीं कर रही है। यदि ऐसा नहीं करती है राज्य की सरकार तो इस मामले में वो राष्ट्रपति को सूचना दे सकते हैं। और यदि वो नहीं मानते हैं तो राज्यपाल मंत्रिमंडल को चेतावनी दे सकते हैं। संविधान के विरुद्ध कार्य मानकर अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अनुसार राष्ट्रपति को संवैधानिक संकट की रिपोर्ट दे सकते हैं, जिसके तहत राज्य में आपातकाल की घोषणा भी की जा सकती है।
केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में समय समय पर राष्ट्रपति को रिपोर्ट भेजते हैं, जिसमें उनके द्वारा अपनी ओर से सुझाव भी दिए जाते हैं, क्योंकि राज्यपाल अपने पद को जब ग्रहण करते हैं तो संविधान की रक्षा की शपथ लेते हैं। तो इसलिए ये उनका दायित्व है कि राज्य में संविधान के अनुसार कार्य हो रहा है अथवा नहीं, ये देखें और इसकी रिपोर्ट राष्ट्रपति को भेजें और उस रिपोर्ट के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा जो आदेश दिया जाता है उसको लागू करें राज्य में। तो राज्य में राष्ट्रपति शासन अगर लागू होता है तो राष्ट्रपति राज्यपाल को जो भी प्रशासनिक, विधायी और वित्तीय कार्य सौंपें, राज्यपाल उनको पूरे करते हैं और केंद्रीय सरकार के प्रतिनिधि के रूप में राज्य के शासन का संचालन करते हैं। इसी तरह से अनुच्छेद 200 के अनुसार राज्य विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक को राज्यपाल राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए सुरक्षित रख सकते हैं। उनको ऐसा लगे कि ये जो नियम है, ये जो अधिनियम है जो बनाया जा रहा है, कानून के रूप में लाने का प्रयास है, ये राष्ट्रपति की अनुमति से पारित होना चाहिए, तो ऐसी स्थिति में वो सुरक्षित उसको रख सकते हैं। ये स्वविवेक का कार्य है। इसी तरह से अनुच्छेद 213 के अनुसार राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने का अधिकार है, किंतु उसे कुछ विषयों के संबंध में अध्यादेश जारी करने से पूर्व राष्ट्रपति से स्वीकृति लेनी होती है। तो इस तरह से एक प्रतिनिधि के रूप में है केंद्रीय सरकार के, आ, लेकिन संकीर्ण प्रांतीयतावाद नहीं अपनाएँगे वो, ये आशा की जाती है, और संघ जो है, पूरा भारत जो है, उसके हितों को ध्यान में रखा जाएगा। तो कुल मिलाकर के इस तरह से राज्यपाल की जो भूमिका है वो दोनों तरह की है, एक संवैधानिक प्रधान के तौर पर भी है और केंद्रीय शासन के प्रतिनिधि के तौर पर भी है। कभी-कभी देखा गया है कि व्यवहार में राज्यपाल की जो दूसरी भूमिका है, जिसमें वो केंद्र के प्रतिनिधि के तौर पर कार्य करते हैं, वो ज़्यादा प्रभावी हो जाती है। और तब ज़्यादा प्रभावी हो जाती है जब केंद्र में जिस राजनीतिक दल की सरकार है और राज्य में किसी अन्य राजनीतिक दल की सरकार है या विरोधी दलों की मिलीजुली सरकार है, तो उस स्थिति में परस्पर विरोधी स्थितियाँ उत्पन्न हो जाती हैं। हम देखें कि राज्यपाल का जो पद है उसके संबंध में बहुत सारे लोगों का मानना है कि जो उसकी व्यवस्था है उस पर पुनर्विचार की आवश्यकता है। ऐसा इसलिए माना गया क्योंकि कुछ लोगों का मानना है कि राज्यपाल का जो पद है उसे बहुत ज़्यादा सम्मान की दृष्टि से नहीं देखा जा रहा, उसका अवमूल्यन हो रहा है। तो इस स्थिति में उसे सम्मानपूर्ण बनाने के लिए कुछ आवश्यकताएँ हैं सुधार की। तो कुछ सुझाव इसमें दिए जाते हैं। पहला है कि राज्यपाल का पद जो है उस पर किसी सर्वमान्य, योग्य और प्रतिष्ठित व्यक्ति को नियुक्त किया जाना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को नहीं उस पर नियुक्त किया जाना चाहिए जो विवादपूर्ण रहे हों या जिनका जो अतीत है वो बहुत जिसे हम कहते हैं निष्पक्ष नहीं रहा हो, तो ऐसे लोगों को नहीं बनाना चाहिए। दूसरा माना जाता है कि राज्यपाल की नियुक्ति से पूर्व जो संबंधित राज्य है उसके मुख्यमंत्री से भी विचार विमर्श अनिवार्य कर देना चाहिए। जैसा कि सरकारिया आयोग ने सुझाव दिया था कि अनुच्छेद 155 में इस प्रकार का संशोधन होना चाहिए। अंतर्राज्यीय परिषद की स्थायी समिति की 1 सितंबर 2000 को बैठक हुई और इस बैठक में भी आम सहमति बनी कि राज्यपाल की नियुक्ति के पूर्व संबंधित राज्य सरकार से अनिवार्य सलाह ली जानी चाहिए, जिससे संदेह और मतभेद कम से कम हो। तीसरी स्थिति आती है इसमें किसी भी व्यक्ति को जब राज्यपाल पद पर नियुक्त किया जाए तो उसे एक ही बार नियुक्त किया जाए, ताकि जो जिसे हम कहते हैं अनुचित निर्देशों के संबंध के सामने समर्पण करने की जो का जो तरीका है राज्यपाल का, वो ना हो। यदि बार बार बनने की इच्छा किसी राज्यपाल में है तो वो ऐसी स्थिति में केंद्र के अनुचित निर्देशों की पालना भी राज्य में कराने की कोशिश करेंगे। तो जैसा कि प्रशासनिक सुधार आयोग ने रिपोर्ट में सुझाव दिया था कि किसी भी व्यक्ति को केवल एक बार ही राज्यपाल पर नियुक्त किया जाए, इसे भी लागू किया जाना चाहिए। चौथा है 1970 में नियुक्त भगवान सहाय समिति ने अपनी सिफारिश में कहा था कि किसी मंत्रिमंडल को बहुमत का विश्वास प्राप्त है या नहीं, इस बात का निर्णय राजभवन में नहीं होना चाहिए बल्कि विधानसभा में होना चाहिए। तो ये भी बहुत आवश्यक है, अन्यथा एक खतरनाक स्थिति उत्पन्न हो जाती है जब मुख्यमंत्री मंत्रिमंडल जब विश्वास प्राप्त, विश्वास मत प्राप्त करते हैं और राज्यपाल उन स्थितियों को स्वीकार करने से इनकार करते हैं। पांचवी स्थिति आती है कि जब विधानसभा में दलीय स्थिति स्पष्ट ना हो तो मुख्यमंत्री पद के लिए एक से ज़्यादा दावेदार हों या फिर ऐसा हो, और मुख्यमंत्री के चयन और मनोनयन में राज्यपाल को अपने विवेक का प्रयोग करना होगा। लेकिन ऐसी स्थिति में परंपरा का निर्वाह किया जाना चाहिए कि जिस भी मुख्यमंत्री को इस स्थिति में बनाया जाएगा, नियुक्त किया जाएगा या मनोनीत किया जाएगा, उन्हें तीन दिन के अंदर विधानसभा का अधिवेशन बुलाकर अपना बहुमत स्पष्ट करना होगा। ज़्यादा समय नहीं देना चाहिए, उससे मोल भाव की स्थिति बनती है, विवाद उत्पन्न होते हैं, राजनीतिक तनाव आता है। तो इसलिए मिनिमम समय देकर के बहुमत सिद्ध करने की परंपरा शुरू कर देनी चाहिए। छठी बात इसमें आती है, इस पद को राजनीतिक विवादों से दूर रखने की कोशिश करनी चाहिए। राज्यपाल पद का जो पद पर जिनको नियुक्त किया जाता है उनको राजनीतिक विवादों से केंद्र सरकार दूर रखे तो ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। हालाँकि कोई ऐसा पूर्ण दिशा निर्देश इस संबंध में नहीं बना है, लेकिन इसके बावजूद भी राज्यपाल का पद जो है वो स्वविवेक से विभिन्न सर्वोच्च निर्देश देते हैं और निश्चित रूप से एक स्वतंत्र दृष्टिकोण और निष्पक्ष दृष्टिकोण के व्यक्ति को इस पद पर नियुक्त किया जाना चाहिए, जिससे राज्य में सम्मानपूर्ण तरीके से इस पद को की गरिमा बनी रहे। आज की क्लास के लिए इतना ही। धन्यवाद।